Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग शॉर्ट ट्रिक पढ़ने वाले हैं और आज जो शॉर्ट ट्रिक का टर्न है बच्चों वो किस चैप्टर की शॉर्ट ट्रिक का टर्म है। आज हम यहाँ पर GEOMETRIC PROGRESSION यानी हिंदी में गुणोत्तर श्रेणी बोलते हैं और उसकी शॉर्ट ट्रिक हम यहाँ पर कुछ स्टार्ट करेंगे, देखेंगे। तो GEOMETRIC PROGRESSION में हम आपके सामने पहली शॉर्ट ट्रिक लेकर के आ रहे हैं, देखिए क्या है वो। तो GEOMETRIC PROGRESSION में पहली शॉर्ट ट्रिक जो है वो मीन निकालने से रिलेटेड है। ओके, तो कैसे क्या क्या होता है इसका मीन का मतलब। जैसे आपने एपी में देखा था कि एपी में पूरी दी गई सीरीज का जो मीन हुआ करता था, ओके, आपके पास एपी में जो फुल मीन हुआ करता था पूरी दी गई सीरीज का, वो किन्हीं भी दो टर्म के मीन, बट कैसे टर्म, इक्विडिस्टेंट टर्म के मीन के इक्वल हुआ करता था। ऐसे ही जीपी में रूल लगता है कि जीपी में आपके पास में देखिए मीन ऑफ एन टर्म्स, आपके पास में कोई मीन है एन टर्म्स के, this is equal to mean of n terms जो होगा that is equal to mean of any two equidistant term. तो आपके पास अगर बहुत सारे नंबर दिए हों तो ये नहीं कि आपको सारे नंबर को A one into A two into A three dot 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 A N की whole power one by N, इतनी मेहनत नहीं करना। आपको क्या करना है, आपको कोई भी दो नंबर ले लेने हैं जो बराबर डिस्टेंस पे हों। तो जैसे पहला ले लो और आखिरी ले लो, तो आपने पहला ले लिया और आखिरी ले लिया और होल पावर कितना कर दिया इसका वन अपॉइंट टू, क्योंकि दो नंबर हैं तो ज्योमेट्रिक मीन में पावर कितनी आएगी, वन बाई टू आएगी। चलो इस पर एक क्वेश्चन हो जाए जो आपके एग्जाम में पूछा गया है, बढ़िया सा प्यारा सा क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि geometric mean, geometric mean of the number, geometric mean of the numbers, आपके पास एक सीरीज दी जा रही है, okay, three nine twenty seven eighty one and three forty three. तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे कितने नंबर हैं। ज्योमेट्रिक मीन आपको पूरी सीरीज का निकालना, पूरी सीरीज क्या है, ये जीपी बन रही है। तो आपके पास में टोटल कितने नंबर है, पाँच नंबर हैं। तो दो तरीके हैं, या तो आप मिडिल टर्म पकड़ लो, वही आपका ज्योमेट्रिक मीन है। तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सेवन बिल्कुल बीच में है, तो यही ज्योमेट्रिक मीन आएगा। ओके, बट यदि आपको नहीं, बहुत बड़ी सीरीज दी गई है और आपको छांटने में ढूँढने में बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, तो प्लीज़ इस मेथड को मत करिए। फिर आप क्या लगाइए, फिर मैंने आपको बताया था अलग-अलग मत निकालो। अलग-अलग निकालने के लिए आपको मेथड कैसी करनी पड़ेगी, अलग-अलग निकालने के लिए three into nine into twenty seven into eighty one into three forty three whole to the power कितना, वन अपॉन फाइव, क्योंकि कितने टर्म है, एक दो तीन चार पाँच टर्म है। तो इतनी मेहनत आपको नहीं करना है, आपको सीधे ट्रिक लगानी है। और ट्रिक क्या कहती है कि पहले नंबर और आखिरी नंबर का मीन ले लो, मतलब थ्री into three forty three की पावर कितना? वन बाई टू, है ना? Three into three forty three की पावर वन बाई टू, तो ये होता है थ्री, और ये कितना होता है? ये होता है अपने पास में थ्री फोर्टी थ्री, थ्री की पावर कितना होता है? ये फोर हुआ करता है ना, थ्री की पावर ये फोर हुआ करता है कि फाइव हुआ करता है, एक मिनट देख लो। थ्री की पावर फोर तो एट्टी वन होता है भाई, थ्री की पावर कितना होता है? फोर होता है एट्टी वन, थ्री की पावर फाइव कितना होता है? थ्री फोर्टी थ्री, तो ये होता है दोस्तों थ्री की पावर फाइव, और ये क्या है? थ्री की पावर वन की whole power one by two, तो आंसर कितना आया? थ्री की पावर सिक्स की पावर वन बाई टू से कैंसिल हो गया, ये कितना आ गया? थ्री की पावर थ्री मतलब ट्वेंटी सेवन। ये देखो ये बीच में चमक रहा है। तो दो तरीके आपके पास में, या तो बीच वाला नंबर फाइंड कर लो एकदम, है ना, और बीच वाला नंबर कब होगा? ऑड वाले केस में होगा, है ना, इवन वाले में तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो रूल याद रखिए कि जो इक्वल टर्म पे जो टर्म्स, इक्वल डिस्टेंस पे जो टर्म्स होते हैं उनका आप मीन निकाल दोगे, ज्योमेट्रिक मीन निकाल दोगे, तो वो पूरी सीरीज़ के ज्योमेट्रिक मीन के बराबर होगा। तो एक बार फिर से इस ट्रिक को लिख लो आप लोग, ओके, जी एम ऑफ ऐसे लिख लो इसको, है ना, A one into A two into A three up to up to up to कितने टर्म है? एन टर्म है, का geometric mean that is equals to पहला टर्म और कौन सा टर्म? एनवा टर्म की whole power one by two. चलो ये ना लो तो कौन सा ले लो आप, दूसरा ले लो इधर से और इधर से भी दूसरा ले लो रास्ते, तो इधर से दूसरा कितना होगा? ए टू, और इधर से दूसरा कितना होगा? ए एन माइनस वन की होल पावर कितना? वन बाई टू। इस तरीके से आप जो है कोई भी ज्योमेट्रिक मीन जो है निकाल सकते हैं इस ट्रिक का इस्तेमाल करके। बहुत ही अच्छी ट्रिक है, आपका ढेर सारा ये समय बचा लेगी, ओके। और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में समय की तो बहुत ज़्यादा क्राइसिस होती है, किल्लत होती है, तो वहाँ पे समय बचाना बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता है। चलिए, थैंक यू सो मच.